ठीक है, तो बस बात नहीं, आज हम लोग चैप्टर स्टार्ट करते हैं कौन सा, बिल्कुल एक नया chapter plant growth and development के बारे में। तो Plant Growth and क्या development के बारे में। भैया क्लास डिस्टर्ब नहीं करें प्लीज़। तो पहले हम लोग डिफाइन करते हैं ग्रोथ के बारे में। एक आपके पास सूर्यांश, एक किशमिश है, उसको उठा के आपने पानी में रख दिया और किशमिश जो है वो फूल की अंगूर बन गई, क्या वो ग्रोथ है? या बरसात के टाइम लकड़ी के दरवाजे फूल के बड़े हो जाते हैं, है ना, जिनको बंद करने में बड़ी दिक्कत होती है, कभी-कभी लात मारनी पड़ती है उसको, है ना, तो क्या वो ग्रोथ है? क्यों दरवाज़ा बड़ा नहीं हुआ फिर? तो आप ग्रोथ को डिफाइन कैसे करेंगे? तो ध्यान रखना, ग्रोथ पहली बात तो परमानेंट होनी चाहिए एंड कैसी होनी चाहिए, इरिवर्सिबल होनी चाहिए। परमानेंट एंड कैसी होनी चाहिए, इरिवर्सिबल। ऐसा नहीं है कि उस अंगूर को वापस सुखाओगे तो सूखने के बाद वो वापस किशमिश बन जाएगी, तो उसको हम ग्रोथ नहीं मानेंगे, है ना। और जैसे मान लो सपोज करो आपकी जो एज है, क्या आप लोगों की उम्र घट के पंद्रह साल या दस साल या पाँच साल या चुन्नू बन सकती हो क्या? नहीं बन सकती हो ना, तो छोटे बच्चे आप वापस नहीं बन सकती हो। तो ग्रोथ कैसी होती है, परमानेंट होती है, एंड कैसी होती है, इरिवर्सिबल। इंपॉर्टेंट वर्ड क्या, परमानेंट एंड इरिवर्सिबल। जब हम क्लास ट्वेल्थ में पहला चैप्टर पढ़ते हैं तो वहाँ पे ग्रोथ की हम टाइप पढ़ते हैं, एक होती है एक्सटर्नल ग्रोथ और एक internal growth. And by the way हम पढ़ क्या रहे हैं, Plant Growth ना, तो ऑब्वियसली लिविंग बीइंग में जो ग्रोथ होगी वो कौन सी होगी, इंटरनल ग्रोथ होगी, है ना। तो यहाँ पे ग्रोथ कैसी होगी, इंटरनल ग्रोथ, या जिसको आप लोग और क्या बोलते हो, इंट्रिंसिक ग्रोथ होती है, है ना। अब इंट्रिंसिक ग्रोथ का मतलब क्या हुआ है कि ग्रोथ अंदर से हो रही है, मतलब क्या कि आपके पास एक सेल है, सेल के अंदर क्या होता है, साइटोप्लाज्म होता है, साइटोप्लाज्म बोल दो या प्रोटोप्लाज्म, है ना। तो अगर मैं बोलूँ कि सेल के अंदर carbohydrate, fat, protein, nucleic acid, है ना, कार्बोहाइड्रेट, फैट और प्रोटीन, इनका सिंथेसिस अगर ज़्यादा हो रहा है तो कॉमन सेंस की बात है बायोमोलिक्यूल की संख्या बढ़ेगी, है ना। जैसे हम मेटाबॉलिज्म में एनाबॉलिज्म और कैटाबॉलिज्म बोलते हैं, तो अगर एनाबॉलिज्म जो है वो ज़्यादा फास्टर होगा देन क्या, कैटाबॉलिज्म, तो उसकी वजह से बायोमोलिक्यूल का सिंथेसिस क्या होगा, ज़्यादा होगा। एंड बायोमोलिक्यूल का सिंथेसिस ज़्यादा होने की वजह से प्रोटोप्लाज्म का वॉल्यूम बढ़ेगा, एंड प्रोटोप्लाज्म का वॉल्यूम बढ़ने पर ओवरऑल सेल का साइज बढ़ेगा। अब ये भी हो सकता है कि आपने दस सेल वाले चैप्टर में पढ़ा होगा कि जब सेल ज़रूरत से ज़्यादा साइज में बढ़ जाती है तो वो या तो डिवाइड भी कर लेती है कभी-कभी, है ना, या तो वो जी नॉट फेज में एंटर हो जाती है या फिर वो डिवीजन शो करती है। तो उसके बाद अगर वो डिवाइड करेगी तो सेल्स की संख्या बढ़ जाएगी, और सेल की संख्या बढ़ेगी या सेल्स का अगर साइज़ बढ़ेगा तो उसकी वजह से क्या होगा, क्या ओवरऑल टिश्यू का साइज़ बढ़ेगा, एंड टिश्यू का साइज़ बढ़ने की वजह से ऑर्गन का साइज बढ़ेगा और ऑर्गन का साइज बढ़ने पर ऑर्गेनिज्म का क्या होगा, साइज बढ़ेगा। तो इस तरह की ग्रोथ को हम लोग बोलते क्या है, इंट्रिंसिक ग्रोथ। तो इंट्रिंसिक ग्रोथ का मतलब हुआ कि अगर इसमें एनाबॉलिज्म इज ग्रेटर देन क्या हो जाएगा, कैटाबॉलिज्म हो जाएगा, है ना। या फिर हम बोलें कि इसमें बायोमोलिक्यूल का, बायोमोलिक्यूल्स का सिंथेसिस जो है वो क्या हो गया, स्पीड अप हो गया। एंड इसकी वजह से क्या होगा कि यहाँ पे प्रोटोप्लाज्म का वॉल्यूम क्या होगा, प्रोटोप्लाज्मिक या फिर आप बोलोगे साइटोप्लाज्मिक, प्रोटोप्लाज्मिक या फिर साइटोप्लाज्मिक वॉल्यूम क्या होगा, इंक्रीज होगा। और इसकी वजह से क्या होगा, या तो यहाँ पे हम बोलेंगे कि सेल का साइज इंक्रीज होगा या फिर हम बोलेंगे कि यहाँ पे सेल डिवीजन होगा। एंड सेल डिवीजन की वजह से यहाँ पे सेल्स की संख्या क्या होगी, इंक्रीज होगी। एंड सेल की संख्या इंक्रीज होने पर या सेल का साइज बढ़ने पर ओवरऑल टिश्यू का क्या होगा, साइज इंक्रीज होगा और उसकी वजह से ऑर्गन का साइज इंक्रीज होगा। एंड ऑर्गन का साइज इंक्रीज होने पर फाइनली हम बोलेंगे कि यहाँ पे ऑर्गेनिज्म का जो साइज है वो क्या होगा, इंक्रीज हो रहा है। ठीक है, तो ये बात याद रखना आप लोग। तो इसको हम बोलते हैं इंट्रिंसिक ग्रोथ। अच्छा, अब हम अगर Plant Growth और एनिमल ग्रोथ के बीच में अगर डिफरेंस पढ़े, है ना, तो आपने देखा होगा प्लांट जैसे जैसे अपना साइज बढ़ाता है तो उसके साथ number of branches, number of leaf, number of flower, number of seed की संख्या बढ़ती है। मतलब प्लांट्स के अंदर ग्रोथ के दौरान क्या होता है, ऑर्गन की संख्या बढ़ रही है। आप लोग जानते हो कि जाइलम फ्लोएम की संख्या बढ़ जाती है, है ना, तो ऑर्गन की साइज बढ़ती है, ऑर्गन की संख्या बढ़ती है। पर क्या आपके अंदर ऐसा होता है? आप जब पैदा हुए थे तब भी आपके पास लीवर एक ही था, हार्ट भी एक ही था, किडनी भी आपके पास दो ही थी, बट आपकी जब ग्रोथ हो गई तो क्या आपके अंदर ऑर्गन की संख्या बढ़ी? नो, है ना। अच्छा, एनिमल की जो ग्रोथ होती है वो ओवरऑल ग्रोथ होती है, है ना, ओवरऑल ग्रोथ होती है। ऐसा नहीं होता कि हमारा शरीर जो है वो लंबा होता जा रहा है, ऐसा नहीं है। या हमारे जो हाथ पैर है वो सिर्फ वही लंबे होते जा रहे हैं, नहीं। एनिमल के अंदर ग्रोथ क्या होता है, ओवरऑल देखने को मिलता है, बट प्लांट के अंदर ओवरऑल ग्रोथ नहीं मिलेगी। ऐसा क्यों? क्योंकि प्लांट के अंदर जो मेरिस्टेमेटिक टिश्यू होते हैं वो लोकलाइज्ड होते हैं। लोकलाइज मतलब मेरिस्टेमेटिक टिश्यू आपने सुना होगा, shoot apical meristem, root apical meristem, या फिर इंटरकैलरी मेरिस्टेम, या फिर कॉर्क कैम्बियम के बारे में सुना होगा, है ना, कैम्बियम। तो क्योंकि मेरिस्टेमेटिक टिश्यू एक फिक्स जगह पे फिक्स होते हैं तो उसी फिक्स जगह का ही क्या होगा, वहाँ पे ग्रोथ होगा। तो हम लोग बोलेंगे प्लांट के अंदर जो ग्रोथ होती है वो क्या होती है, कैसी होती है, है फिक्स ग्रोथ होती है, उसमें लोकलाइज्ड ग्रोथ मिलती है, है ना। अच्छा, एक और चीज़, प्लांट तो बेटा अपनी हाइट जो है वो लगातार बढ़ाता ही रहता है, तो उसमें जो ग्रोथ होती है वो इनडिटर्मिनेंट होती है, बट आपके अंदर एक समय आने के बाद ग्रोथ जो होती है वो क्या होगी, रुक जाएगी, है ना। तो अगर हम डिस्कस करें यहाँ पे एनिमल ग्रोथ, और डिस्कस करते हैं Plant Growth में डिफरेंस के बारे में, है ना। तो एनिमल ग्रोथ हम पहले बोलेंगे कि ओवरऑल होती है, ओवरऑल ग्रोथ होती है, है ना। जबकि इसमें ग्रोथ कैसी होती है, है फिक्स्ड होती है, या फिर हम बोलेंगे लोकलाइज्ड ग्रोथ होती है। एंड लोकलाइज्ड ग्रोथ का क्या मतलब है कि इसमें meristematic tissue, meristematic tissues are present in local area, ठीक है। जैसे एग्जांपल हम लिख लेते हैं इसमें शूट अपाइकल मेरिस्टेम या फिर रूट अपाइकल मेरिस्टेम। तो जब रूट की लेंथ बढ़ती है तो आपने देखा होगा कि रूट का सिर्फ टिप, टिप जो है वो इंक्रीज होता है। शूट अपाइकल मेरिस्टेम जब एक्टिवेट होगा तो स्टेम का सिर्फ टिप एक्टिवेट होगा, ऐसा नहीं है कि पूरा शूट जो है वो है ना, पूरा म-, क्या करेंगे ग्रोथ इंक्रीज, ऐसा नहीं होता है उसमें। अच्छा, पहला ओवर ग्रोथ हो गया। फिर दूसरा, इसमें ग्रोथ आपको एनिमल के अंदर लिमिटेड मिलेगी, जबकि इसमें क्या होती है, अनलिमिटेड ग्रोथ होती है। प्लांट जब तक मरेगा नहीं टिल सेनेसेंस तक वो क्या शो करता है, बस सेनेसेंस से थोड़े दिन पहले तक वो अपना ग्रोथ जो है वो लेंथ अपनी लगातार बढ़ाता ही रहता है, चाहे लेंथ की बात करो चाहे गर्थ की बात करो, वो इंक्रीज होता ही रहता है, है ना। और तीसरा आपने पढ़ा था कि हमारे अंदर यहाँ पे होती है determinant growth, and determinant growth and plant के अंदर क्या मिलेगा आपको, इनडिटर्मिनेंट ग्रोथ। अब इनडिटर्मिनेंट का मतलब क्या हुआ कि जहाँ पे ऑर्गन की संख्या, ऑर्गन की संख्या वो लगातार क्या होती जा रही है, इंक्रीज होती जा रही है। और यहाँ पे ऑर्गन की संख्या क्या रहेगी, ऑर्गन्स की संख्या नंबर वो क्या रहेगा, फिक्स। हमारे अंदर हार्ट एक ही होता है, लीवर एक ही होता है, है ना, लंग्स आपको दो ही मिलेंगे। ऐसा नहीं है कि आपके ग्रोथ के साथ जो है यहाँ पे लीवर, लंग्स, हार्ट इनकी संख्या बढ़ेगी, ऐसा नहीं होता है। तो उस ग्रोथ को क्या बोलेंगे आप, डिटर्मिनेंट। और इसमें क्या होगा, इनडिटर्मिनेंट होगा, है ना। एंड ऑर्गन की संख्या, जैसे एग्जांपल हम बात करें ब्रांचेस, है ना, ब्रांचेस की संख्या बढ़ रही है, फ्लावर्स की जो संख्या है वो क्या हो रही है, इंक्रीज हो रही है। कोई परेशानी है इसमें नहीं? चलो अब इसके बाद हम लोग शुरू करते हैं कौन सा, यहाँ पे तो ये तो एनिमल और प्लांट के बीच में आपने ग्रोथ का, अच्छा अब ग्रोथ को मेजर कैसे करेंगे आप, ग्रोथ को मेजर करने के पैरामीटर, जैसे मान लो कि आपकी हाइट इंक्रीज हो रही है तो आपने कैसे पता किया, हम्म, आपने अपनी लेंथ चेक की है ना, या जब अंकल आंटी बनते हैं तो हमारी क्या होती है, गर्थ इंक्रीज होती है, तो इसमें आपने क्या देखा है, डायमीटर देखा है। तो एग्जैक्टली मैं वैसे ही पूछ रही हूँ कि प्लांट के अंदर आप ग्रोथ को कैसे मेजर कर सकते हो।
जैसे मान लो फ्लावर की संख्या बढ़ गई तो आपने क्या देखा यहाँ पे, नंबर इंक्रीज हो रहा है। पोलन ट्यूब का क्या होता है, है? लेंथ इंक्रीज होती है, है ना। और पोलन्स की क्या होती है, संख्या इंक्रीज होती है। एंड फ्लावर की क्या होती है, संख्या। लीफ का एरिया, लीफ का। तो यहाँ पे हम बात करते हैं मेजरमेंट के बारे में। अच्छा, अब इसको मेजर कैसे किया जाएगा, तो या तो हम बात करेंगे इसमें नंबर के बेसिस पे, या फिर साइज़ के बेसिस पे, वॉल्यूम के बेसिस पे, या फिर वेट के बेसिस पे, या फिर एरिया के बेसिस पे, या फिर लेंथ के बेसिस पे। ये क्या हो रहा है, इनको, इनको हम लोग क्या बोलते हैं, ग्रोथ बोलते हैं ना। जैसे एग्जाम्पल पोलन ट्यूब, तो एग्जाम्पल पोलन ट्यूब का क्या होता है, पोलन ट्यूब का क्या होता है, है? लेंथ इंक्रीज होती है। अच्छा, लीफ का क्या होता है, है? तो लीफ का एरिया इंक्रीज होता है। फ्रूट्स का क्या होता है, तो फ्रूट्स का वॉल्यूम और वेट और प्लस साइज तीनों इंक्रीज होते हैं ना। जैसे एग्जांपल फ्लावर की संख्या बढ़ रही है, फ्लावर्स नंबर हो गए, या फिर पोलन्स की संख्या बढ़ गई इसमें, ठीक है। अब ncert में दो एग्जाम्पल दिए हुए, एक दिया हुआ एग्जाम्पल मेज, आपने सुना है, मेज का रूट अपाइकल मेरिस्टेम दिया हुआ है और उसके आगे वैल्यू लिखा है साढ़े सत्रह हज़ार पर आवर, साढ़े सत्रह हज़ार पर आवर। तो नंबर की जब बात आ रही है तो इसमें हम बात करते हैं मेज़ के बारे में, और मेज़ का रूट अपाइकल मेरिस्टेम पढ़ते हैं। तो तुम्हें पता है इसमें रूट अपाइकल मेरिस्टेम, मेरिस्टेम का मतलब क्या हुआ कि जो पार्ट क्या करेगा, डिवाइड करेगा, क्या करेगा, डिवाइड। तुम्हें पता है इसमें सेल डिवीजन कितना फास्ट हो सकता है, आप इमेजिन कर सकते हो। साढ़े सत्रह हज़ार न्यू सेल्स, वो भी आपने लिखा है क्या, साढ़े सत्रह हज़ार नई सेल बन जाती एक घंटे में। तो आप कैलकुलेट करना बैठ के कि दो सेल डिवीजन के बीच में टाइम ड्यूरेशन कितना होगा। भाई एक घंटा डिवाइड बाय साढ़े सत्रह हज़ार कर दो, है ना। तो आप लोग बोलोगे कि रूट अपाइकल मेरिस्टेम मेज के अंदर डिवाइड करने में हार्डली मिली सेकेंड का टाइम लगता होगा। एक से दो सेल बनने में टाइम कितना लग रहा है, हार्डली मिली सेकेंड का टाइम लग रहा है। समझ आ गई, ठीक है। अब इसमें एक एग्जाम्पल दिया हुआ है वाटरमेलन का, फ्रूट्स में एग्जाम्पल दिया हुआ है वाटरमेलन। वाटरमेलन जब पैदा होता है छोटा सा होता है, फिर बाद में काफ़ी बड़ा हो जाता है। तो अगर आप पहले और बाद को अगर कंपेयर करोगे तो उसमें पता है ग्रोथ कितनी हो जाती है, वो अपना वॉल्यूम इंक्रीज करता है कितना, साढ़े तीन लाख टाइम्स। कितना, साढ़े तीन, कितने जीरो होंगे, इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख, सही बात है, ठीक है। तो ये क्या हो गया, टाइम्स। ये अपना क्या इंक्रीज कर रहा है, यहाँ पे वॉल्यूम इंक्रीज कर रहा है, कोई परेशानी है ना। तो इस तरह से हम ग्रोथ को कैसे मेजर कर सकते हैं, या तो संख्या के बेसिस पे, या फिर एरिया, लेंथ, वॉल्यूम, भार, या फिर प्लांट के अंदर डायमीटर भी तो बढ़ता है ना, प्लांट अपनी गर्थ बढ़ाता है। स्पेशली आप पढ़ते हो जहाँ पे सेकेंडरी ग्रोथ जिसको हम बोलते हैं, है ना, जो कैम्बियम की वजह से होती है, जिसमें प्लांट जो है वो अंकल आंटी बन जाता है, है ना। तो इसमें गर्थ भी इंक्रीज होती है। तो ये सारे क्या होते हैं, ग्रोथ को मेजर करने के डिफरेंट डिफरेंट तरीके होते हैं, ठीक है। अब इसके बाद हम बात करेंगे इसमें फेजेज ऑफ ग्रोथ के बारे में। हालांकि ये कोई नई चीज़ नहीं है, बहुत आसान सी चीज़ है। अब तक अगर आप ध्यान से देखो तो मैं सारे रिवीजन ही करवा रही हूँ आपको। अब तक जितना सिलेबस पढ़ा है उसमें रिवीजन ही हो रहा है बेसिकली, है ना। तो फेजेज ऑफ ग्रोथ के बारे में, तो इसके लिए हम लोग एग्जाम्पल ले लेते हैं रूट अपाइकल मेरिस्टेम का। तो रूट अपाइकल मेरिस्टेम में आपने देखा होगा कि यहाँ पे जो टिश्यू होता है वो कौन सा होगा, मेरिस्टेमेटिक टिश्यू होगा। यहाँ पे टिश्यू कौन सा होता है, सबसे आगे मेरिस्टेमेटिक टिश्यू होता है। एंड फिर मेरिस्टेमेटिक टिश्यू क्या करता है, यहाँ पे सेल्स डिवाइड करती है। डिवाइड करने के बाद क्या होती है, सेल्स का साइज इंक्रीज होता है। तो ये यहाँ पे क्या हो रहा है, इसमें इलोंगेशन जोन हो गया। ये क्या हो गया, दूसरा हो जाएगा यहाँ पे elongation zone, elongation zone. And फिर फाइनली हम लोग बोलते हैं कि रूट सेल जो है वो पूरी तरह से मेच्योर हो जाती है, तो उसको बोलते हैं मैच्योरेशन जोन, जो मैं आपको मॉर्फोलॉजी के अंदर ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ, मैच्योरेशन जोन या फिर डिफरेंशिएशन जोन। एंड सही बात भी है बेटा, पहले हम पैदा होते, पैदा होने के बाद हम बड़े होते और हमारी ग्रोथ होती है, एंड उसके बाद हम फाइनली क्या होते हैं, मेच्योर हो जाते हैं। जैसे अभी फ़िलहाल आपका जो है डिफरेंशिएशन चल रहा है, हुआ नहीं है, सिलेक्शन हो जाएगा, आपका डिफरेंशिएशन हो जाएगा, ठीक है, फाइनली आप डॉक्टर बन जाओगे, है ना। तो ये चीज़ होती है। तो पहले हम क्या होते हैं, पैदा होते हैं, फिर हम बड़े होते हैं, और उसके बाद क्या होते हैं, मेच्योर हो जाते हैं। अब मैंने आपको यहाँ पे प्लांट एनाटॉमी में कुछ पढ़ाया था, मेरिस्टेमेटिक टिश्यू का कुछ प्रॉपर्टीज़ पढ़ी थी हमने, और इलोंगेशन सेल की प्रॉपर्टी, और मैच्योर या डिफरेंशिएशन सेल्स की प्रॉपर्टी पढ़ाई थी कुछ मैंने, है ना, बस वही रिवीजन होने वाला है। आप लोग क्या बोल रहे हो कि यहाँ पे सेल डिवाइड हो रही है <coughs> और डिवाइड होने के बाद सेल जो है वो इलोंगेट हो रही है। अच्छा, इलोंगेशन जोन को और मैचुरेशन जोन को अगर आप कंपेयर करोगे तो कैसे पता करोगे कि ये इलोंगेशन जोन की बात हो रही है और मैचुरेशन जोन की बात हो रही है? मैचुरेशन जोन का मतलब जिनको हमने सेल को कभी परमानेंट सेल बोला था, और परमानेंट सेल होने का मतलब क्या है कि जिसके पास एक थिक और सेकेंडरी वॉल बन चुकी होती है, याद आया कुछ? और जिसके प्लांट सेल के सेंटर में क्या होता है, एक लार्ज वैक्यूल प्रेजेंट होता है। अगर ये दोनों चीज़ें उसमें प्रेजेंट है तो हम लोग बोलेंगे कि वो सेल क्या हो चुकी है, परमानेंट हो चुकी है, मेच्योर हो चुकी है। इलोंगेशन के दौरान होता क्या है, इलोंगेशन के दौरान यहाँ पे सेकेंडरी वॉल बन रही होती है एंड वैक्यूल डेवलप हो रही होती है, यही तो पढ़ाया था मैंने। तो यहाँ पे क्या होता है, सेकेंडरी वॉल का डेवलप हो रहा है एंड दूसरी यहाँ पे क्या हो रहा है, वैक्यूल जो है वो बनना शुरू हो चुकी है, तो डेवलप हो चुकी है, ठीक है। और हमने पढ़ा था मेरिस्टेमेटिक सेल्स के अंदर, मेरिस्टेमेटिक सेल्स में हमने पढ़ा था कि सेकेंडरी वॉल जो है उसमें एब्सेंट होती है। सेकेंडरी वॉल की जगह आपको क्या मिलेगा, ओनली मिलेगा primary wall. And primary wall कैसी होती है, थिन या थिक? थिन होती है, और इसमें वैक्यूल क्या होगा, एब्सेंट होगा, है ना। तो वैक्यूल एब्सेंट होना एक मेरिस्टेमेटिक टिश्यू की प्रॉपर्टी होती है, एंड वैक्यूल प्रेजेंट होना और थिक सेकेंडरी वॉल प्रेजेंट होना ये एक मैच्योर सेल की प्रॉपर्टी होती है, परमानेंट सेल की प्रॉपर्टी होती है। तो इसके बीच के दौरान में हो क्या रहा है, सेकेंडरी वॉल बन रही है, वैक्यूल डेवलप हो रही है। कोई परेशानी इसमें? आसान था, है ना। चलो, तो ये हमने पढ़ाया क्या है इसमें <coughs> फेजेस ऑफ ग्रोथ के बारे में। तो इसमें फेजेस कौन कौन सा हो जाएगा, पहला आ जाएगा डिवीजन फेज, पहला क्या आएगा, डिवीजन फेज। दूसरा क्या होगा, इलोंगेशन फेज, एंड तीसरा फेज आएगा कौन सा, डिफरेंशिएशन। डिफरेंशिएशन मतलब सेल को क्या काम करना है फ्यूचर में, कि इसको आगे जाके जाइलम बनना है कि फ्लोएम बनना है, क्या बनना क्या है उसको, लीफ के अंदर कन्वर्ट होना है उसको कि फ्लावर में कन्वर्ट होना है, क्या करना क्या है उसको जीवन में, ठीक है। तो इसमें क्या क्या हो गया, पहले हो गया डिवीजन फेज, फिर हो गया इलोंगेशन फेज, एंड then हो गया कौन सा, डिफरेंशिएशन, या फिर हम बोलेंगे मैचुरेशन फेज। कोई परेशानी? और इन सेल्स को कैसे आइडेंटिफाई करते हैं वो मैं आपको तरीका बता चुकी हूँ, ठीक है। टाइम क्या हुआ है,
Forty one forty.
140 हुआ अभी,
Forty.
अभी तो बहुत टाइम है फिर। चलो उसके बाद में ये कंप्लीट हो गया आपका कौन सा, फेजेस ऑफ ग्रोथ के बारे में। अब हम लोग एक इंपॉर्टेंट टॉपिक पे आ जाते हैं। तो अब तक इसमें कुछ ज़्यादा इंपॉर्टेंट था नहीं, अब हम पढ़ते हैं ग्रोथ रेट के बारे में, है ना। ग्रोथ रेट क्या होता है, रेट का मतलब ही क्या होता है? जब आप समय के रेस्पेक्ट में ग्रोथ की बात कर रहे हो, किसके रेस्पेक्ट में? वेरी नाइस, समय के रेस्पेक्ट में जब हम ग्रोथ की बात करते हैं तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं? ग्रोथ रेट। अब ग्रोथ रेट यहाँ पे दो दिए हुए, एक आपको दिया हुआ है अर्थमेटिक और दूसरा दिया हुआ है कौन सा? लॉजिस्टिक ग्रोथ। क्या मतलब हुआ दोनों में? Growth rate, growth with respect to time, with respect to time, तो इसको बोला जाएगा ग्रोथ रेट। अब ग्रोथ हमारे पास दो तरह की होती है, एक होता है अर्थमेटिक ग्रोथ, और ध्यान रखना neet exam में यहाँ से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आते हैं, और दूसरा हो जाए कौन, कौन सा? लॉजिस्टिक ग्रोथ। लॉजिस्टिक ग्रोथ मतलब जहाँ पे लॉग आ गया, एंड लॉग का मतलब क्या होता है, हैं? जैसे मान लो कि एक से दो सेल हो गई, दो से चार हो गई, चार से आठ हो गई, आठ से सोलह, सोलह से बत्तीस, और तो ये आगे इसी तरह से चलता रहेगा, है ना। तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं? लॉजिस्टिक ग्रोथ। और अर्थमेटिक का मतलब क्या होता है कि एक से दो सेल बनी, दो से तीन बनी, तीन से चार, चार से पाँच, पाँच से छः, सात, आठ, इस तरह से चलता रहेगा, है ना। अब ये ऐसा क्यों होता है, तो इसका रीज़न सुनो। जैसे मान लो कि आपके पास एक सेल है, ये क्या है? एक सेल है, वो डिवाइड होके कितनी सेल बन गई? दो सेल बन गई। जो मैं ऐसे इसमें शेड बना रही हूँ या फिर लाइन बना रही हूँ, ये शो कर रहा है मेरिस्टेमेटिक सेल्स को। तो ये सेल अभी फिलहाल कैसी मेरिस्टेमेटिक है, डिवाइड होने के बाद कितनी सेल बन गई? दो सेल। अब दोनों में से एक सेल क्या हो जाएगी? परमानेंट हो जाएगी इसमें, और दूसरी सेल एज इट इज ही क्या रहेगी? मेरिस्टेमेटिक सेल रहेगी। अब क्योंकि मैंने बोला कि इसमें वन जो सेल है वो परमानेंट हो गई, अब मेरिस्टेमेटिक सेल्स कितनी है? अभी एक ही है, तो डिवाइड कौन करेगा? सिर्फ ये वाली सेल डिवाइड करेगी, है ना। अब इसकी वजह से देखो जो सेल वन है वो तो वन ही रहेगी, है ना। अब ये सेल जब डिवाइड करेगी तो संख्या कितनी हो जाएगी? हम्म? इसके डिवाइड करने की वजह से दो सेल बनेगी। अब दो में से एक सेल क्या हो गई? परमानेंट हो गई, अभी भी मेरिस्टेमेटिक कितनी है? एक ही है। अब डिवाइड कौन करेगा? सिर्फ ये मेरिस्टेमेटिक सेल डिवाइड करेगी। तो इसके डिवीजन की वजह से देखो वन तो वन है ही है, टू तो टू है ही है। अब यहाँ पे इसके डिवीजन से दो सेल बनेगी, दो में से एक सेल क्या होगी? परमानेंट हो जाएगी, और मेरिस्टेमेटिक सेल कितनी रहेगी? तो आपने क्या नोटिस किया यहाँ पे कि जो मेरिस्टेमेटिक टिश्यू है उसका साइज क्या रहेगा? सेम रहेगा। मेरिस्टेमेटिक टिश्यू का साइज क्या रहेगा? सेम रहेगा। और ऐसा कहाँ पे होता है?
शूट अपाइकल मेरिस्टेम और रूट अपाइकल मेरिस्टेम में हम पढ़ते हैं कि जैसे मान लो कि यहाँ पे शूट अपाइकल मेरिस्टेम के अंदर मान लो कि सेल जो है या रूट अपाइकल मेरिस्टेम में सेल्स की संख्या सौ है, डिवाइड हुई और दो सौ सेल हो गई। दो सौ सेल में आप लोग जाने, जानते हो कि ऊपर वाली सौ सेल जो है वो तो मेरिस्टेमेटिक की मेरिस्टेमेटिक रहेगी, बट जो पीछे वाली सेल है वो क्या होगी, परमानेंट हो जाएगी। सेम लाइक जब ये सौ सेल डिवाइड होगी, सौ की बात कितनी हो गई, दो सौ सेल हो गई। जो नीचे वाली सेल है वो तो परमानेंट कन्वर्ट हो जाएगी और ऊपर वाली सौ की सौ सेल क्या रहेगी, मेरिस्टेमेटिक। तो आप लोग क्या नोटिस कर रहे हो कि इसमें समय के साथ मेरिस्टेमेटिक टिश्यू का जो साइज है वो सेम रहेगा, बट परमानेंट सेल्स की संख्या बढ़ती जाएगी। देखो वन टू थ्री, पर मेरिस्टेमेटिक टिश्यू का साइज क्या है, अभी भी सेम ही है। तो इसमें ncert की बात करें तो यहाँ पे एग्जांपल दिया हुआ है रूट अपाइकल मेरिस्टेम, है ना। इधर आ जाओ। अब आपके पास मान लो कि ये एक सेल है, ये क्या है, एक सेल है, वो डिवाइड होके कितनी सेल बन गई, दो सेल बन गई, एंड दोनों की दोनों सेल कैसी है, मेरिस्टेमेटिक है। फिर वो डिवाइड होके कितनी बन गई, चार बन गई, और चारों की चारों सेल कैसी है, मेरिस्टेमेटिक है। तो मतलब यहाँ पे सेल परमानेंट हो ही नहीं रही है। फिर चार से कितनी हो जाएगी, आठ हो जाएगी। One two three four five six seven eight, और यहाँ पे सारी की सारी सेल्स कैसी है, मेरिस्टेमेटिक है। ऐसा कहाँ पे हो सकता है? जैसे उसमें एग्जाम्पल हमने देखा था रूट अपाइकल मेरिस्टेम और शूट अपाइकल मेरिस्टेम। ऐसा आपको क्या लगता है, ऐसा प्लांट में कहाँ होता होगा? फ्रूट का जब भार बढ़ता है या फ्रूट का जब वॉल्यूम बढ़ता है तो आपने देखा होगा कि फ्रूट अपना साइज एकदम से ड्रास्टिक इंक्रीज करता है। अभी तो पढ़ा है कि वाटरमेलन जो है अपना वॉल्यूम साढ़े तीन लाख गुना टाइम जो है बढ़ा लेता है, बढ़ाता है कि नहीं बढ़ाता है? हाँ, तो इसमें एग्जाम्पल क्या होगा, फ्रूट का भार जब बढ़ता है या फ्रूट का जब वॉल्यूम बढ़ेगा वो कैसे बढ़ेगा, तो इसमें एग्जाम्पल आ जाएगा फ्रूट का वॉल्यूम या फिर फ्रूट के भार की बात करेंगे। अच्छा, अब एम्ब्रियो डेवलपमेंट की बात करें तो आपने जैसे ह्यूमन का एम्ब्रियो डेवलपमेंट पढ़ा ही होगा, तो उसमें आपने कभी शायद ब्लास्टुला, मोरूला, गैस्टुला सुना है? अच्छा, आपने उसमें क्या नोटिस किया था कि शुरू शुरू में जो सेल्स होती है वो सारी टोटीपोटेंट होती है, है ना। पहले एक जाइगोट होता है, जाइगोट से दो ब्लास्टोमियर बनते, चार ब्लास्टोमियर, चारों के चारों कैसे टोटीपोटेंट, चार से आठ बनेंगे, आठ से सोलह बनेंगे, सोलह से बत्तीस बनेंगे, फिर सिक्सटी फोर आ जाएगा, एंड सिक्सटी फोर बनते गैस्टुला बन जाएगा। और गैस्टुला में क्या शुरू हो जाता है, फिर डिफ्रेंशिएशन शुरू हो जाता है, जहाँ पे एक्टोडर्म, एंडोडर्म और मीजोडर्म बन जाती है। फिर जहाँ पे सारी सेल्स जो होती है वो टोटीपोटेंट नहीं रहती है, जैसे आपने देखा है ट्रोफोब्लास्ट सेल जो है वो नहीं होती टोटीपोटेंट और एम्ब्रियो बनाने में कंट्रीब्यूट नहीं करती है, है ना। नहीं भी पढ़ा है तो एक कॉमन सेंस यूज़ करो कि एम्ब्रियो का शुरू शुरू का जो डेवलपमेंट होता है वो कैसा होना चाहिए।
कैसा होना चाहिए? लॉजिस्टिक। और जैसे ही एम्ब्रियो डेवलप होगा और एम्ब्रियो में जैसे ही वहाँ पे डेवलप होगा प्यूमुल और रेडिकल, एंड प्यूमुल और रेडिकल में क्या बन जाएगा? रैम और सेम बन जाएगा। और जैसे ही रैम और सेम जो है स्टैब्लिश हो गया तो फिर उसके बाद जो ग्रोथ होती है वो कैसी होगी? कैसी होगी? तो इसलिए ncert में बहुत बढ़िया एक डायग्राम दिया हुआ है जो आप घर जाके देखना, ठीक है, जिसके अंदर आपको जाइगोट जो है वो डिवाइड करते हुए दिखाई देगा। तो यहाँ पे हम बोलेंगे कि इनिशियल ग्रोथ इन एम्ब्रियो तो वो कैसी होगी? वो होगी लॉजिस्टिक। एंड उसके बाद में जैसे ही प्यूमुल रेडिकल बनेंगे, शूट सेम और रैम स्टैब्लिश होगा, तो उसके बाद ग्रोथ कैसी हो जाएगी उसमें? अर्थमेटिक हो जाएगी, ठीक है। अच्छा, इन दोनों का अगर ग्राफ बनाए समय के साथ, क्योंकि हमने हेडिंग क्या लिखा है? ग्रोथ रेट, तो समय के रेस्पेक्ट में हम ग्रोथ की बात करें तो इसमें ग्राफ बनाएंगे हम लोग। तो यहाँ पे हमने एक्स एक्सिस पे क्या लिया है? टाइम, और वाई एक्सिस पे क्या लिया हमने? ग्रोथ। अब टाइम बेटा तुम पे डिपेंड करता है कि तुम रिसर्च कितने टाइम में करना चाहते हो, कि मान लो कि आप हर घंटे में ग्रोथ देख रहे हो, या फिर हर एक दिन में ग्रोथ देख रहे हो, या हो सकता है कि दस दिन में ग्रोथ आप मेजर कर रहे हो, हर एवरी टेन डे में, या फिर एवरी मंथ में आप, है ना। तो टाइम वो डिपेंड करता है कि आपकी रिसर्च का इंटरवल कितना है, तो टाइम वेरी करता है। ये सेकंड हो सकता है, मिनट हो सकता है, आवर्स हो सकते हैं, दिन हो सकता है, महीना हो सकता है, है ना। चलो, तो अब इसमें ग्रोथ क्या मुझे बताओ, ये ग्राफ मैंने सही बनाया है? जैसे मान लो कि एक मिनट में यहाँ पे एक सेल बनी, दूसरे मिनट में दो सेल बनी, तीसरे मिनट में तीन सेल बनी, चौथे मिनट में चार सेल बनी, तो ग्राफ कैसा बन जाएगा? स्ट्रेट लाइन बनेगा कि हर एक मिनट में एक नई सेल पैदा हो रही है, एक नई परमानेंट सेल बन रही है, तो ग्राफ कैसा हो जाएगा यहाँ पे? पर ये ग्राफ में मैंने कुछ गलती की है, कोई बता सकता है? वेरी नाइस बेटा, ग्राफ कभी भी जीरो से स्टार्ट, ये कैसे पॉसिबल है कि सेल जीरो थी पहले? पहले कुछ तो होगी ना। हाँ, तो ये ग्राफ कभी भी जीरो से स्टार्ट नहीं होगा, ठीक है। अच्छा, इसका ग्राफ अगर बनाएंगे तो कैसे बनेगा? Biology का सबसे इंपॉर्टेंट ग्राफ कौन सा होगा? सिग्मोइड ग्राफ होगा। एग्जाम के अंदर कभी मैंने आपको बोला भी था कि क्वेश्चन अगर आए और अगर आपको नहीं पता है तो उसमें 99% जो है आंसर क्या आ जाएगा? लॉजिस्टिक ग्रोथ, क्योंकि Biology में सबसे मेन इंपॉर्टेंट ग्राफ ही कौन सा होता है? लॉजिस्टिक ग्रोथ। हाँ, अगर एंजाइम सबस्ट्रेट के बीच में पूछे तो रेक्टेंगुलर हाइपरबोला, है ना, तो फिर एक्सेप्शन छोड़ देना, बाकी अदरवाइज 90% जो ग्राफ Biology में बनते हैं वो कौन से होते हैं? लॉजिस्टिक ग्रोथ, है ना। चलो, तो इसमें हमने यहाँ पे क्या लिया है? टाइम लिया है, और यहाँ पे क्या लिया है? ग्रोथ। अच्छा, अब ये मैं ग्रोथ कैसे मेजर कर रही हूँ बताओ?
तो हमने यहाँ पे क्या लिया, रैम लिया ना, और रैम की क्या होती है, लेंथ होती है। रैम की क्या होती है, लेंथ। तो यहाँ पे मैंने क्या लिखा है, लेंथ, और एल टी लिखा है ना, एल टी का मतलब होता है टी समय पे लेंथ की बात हो रही है। तो बता सकते हैं ये क्या होगा, इसको बोला जाएगा एल ज़ीरो, है ना, इनिशियल लेंथ, कि शुरू में कुछ तो उसकी पहले से लेंथ होगी ना, ज़ीरो तो होगी नहीं, कॉमन सेंस की बात है, है ना। तो सेम लाइक यहाँ पे हमने बात किया किया फ्रूट की वेट के बारे में बात की, बाहर के बारे में, तो यहाँ पे हम क्या ले रहे हैं, डब्ल्यू टी, और ये क्या है, ये हो जाएगा डब्ल्यू ज़ीरो। अब इसका फॉर्मूला क्या बनेगा, और neet exam के अंदर फॉर्मूले पे बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है, और इसमें फॉर्मूला याद रखना, W T is equal to, oh sorry, यहाँ तो लेंथ है ना, तो टी समय पे लेंथ इज इक्वल टू क्या लिखा हुआ है,
W zero E R T.
नहीं डब्ल्यू ज़ीरो नहीं, ऊपर वाला
ऊपर वाला L zero plus R T.
L zero plus R T, ये फॉर्मूला याद रखना।
R T.
और यहाँ पे क्या लिखूँ मैं, W T is equal to W zero multiply E R T, जहाँ पे कॉमन सेंस की बात है कि ई क्या है, लॉग बेस ई होता है, जिसको आप लॉग टेन में भी कन्वर्ट कर सकते हो, है ना। एंड क्योंकि <coughs> यहाँ पे बात किसकी हो रही है, लॉग की बात हो रही है। और याद आया ऐसा सेम टू सेम हम कहाँ पढ़ते हैं,
Organism.
ऑर्गेनिज्म एंड पॉपुलेशन में किसके बीच में ग्राफ पढ़ाया था, स्पीसीज एरिया रिलेशनशिप के बीच में, है ना। हाँ, तो नहीं, एक और जगह पढ़ते हैं पॉपुलेशन ग्रोथ के बारे में, है ना, पॉपुलेशन ग्रोथ मॉडल, जिसमें जे शेप हमने बनाया था और एक सिग्मॉइड बनाया था, ठीक है। चलो, तो इसमें फॉर्मूला याद रखना, यहाँ पे W zero E R T होगा और यहाँ पे L zero plus R T होगा, जहाँ पे आर क्या है, आर क्या है,
Growth rate.
आर इज इक्वल टू हो जाएगा क्या, इंट्रिंसिक ग्रोथ रेट। आप देखो मैं फिर बोल चुकी हूँ इंट्रिंसिक ग्रोथ रेट क्या होती है। इंट्रिंसिक का मतलब ही क्या हुआ कि अगर मान लो कि एक सेल है, सेल के अंदर बायोमोलिक्यूल का सिंथेसिस बहुत फास्ट चल रहा है, तो कॉमन सेंस की बात है कि एक सेल डिवाइड होगी, डिवाइड होने के नई लिए नई मतलब डिवाइड करके वो नई सेल बनाने वाली है। नई सेल बनाने के लिए आपको सारा मटेरियल नया चाहिए, और जो सेल बायोमोलिक्यूल सिंथेसिस जितना ज़्यादा फास्ट करेगी तो उसमें डिवीजन भी क्या होगा, फास्ट होगा, है ना। तो फास्ट होगा तो उसमें ग्रोथ भी क्या होगी, फिर फास्ट होगी, है ना। तो यहाँ पे इंट्रिंसिक ग्रोथ रेट आर का मतलब होता है क्या, synthesis of biomolecule, synthesis of biomolecules की बात हो रही है। <coughs> कोई परेशानी? ठीक है, तो <coughs> neet exam में ध्यान रखना, यहाँ से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है। एक ही आता है लॉजिस्टिक ग्रोथ एंड दूसरा आता है कौन सा, और यहाँ पे ज़्यादातर क्वेश्चन आते हैं कौन से, ज़्यादातर क्वेश्चन आते हैं यहाँ पे फॉर्मूले से, तो फॉर्मूले याद रखना, एल टी एल ज़ीरो क्या है? Initial length plus R T, और यहाँ पे हो जाएगा क्या? W T is equal to W zero multiply log की पावर आर टी। जैसे यहाँ पे लेंथ की जगह वेट इंक्रीज इंट्रोड्यूस करना है, प्लस का साइन हटा के मल्टीप्लाई करना है और यहाँ पे लॉग इंट्रोड्यूस करना है। जहाँ पे आर टी आपने लिखा था तो यहाँ पे लॉग की पावर आर टी कर दीजिए आप, आसान था, ठीक है। अब इसके रिस्पेक्ट पे ही ncert में बहुत ब्यूटीफुल एक क्वेश्चन दिया हुआ है और जो क्वेश्चन neet exam में काफ़ी बार आता भी है, है ना। जैसे मान लो सपोज करो कि आपके पास दो सेल है, कितनी सेल है? दो सेल है। डोंट वरी, मैं जल्दी फ्री कर दूंगी, परेशान नहीं होना, ठीक है। इधर देखो एक क्वेश्चन सॉल्व करते हैं हम लोग। जैसे मान लो कि आपके पास एक लीफ है और दिया हुआ है कि लीफ का जो एरिया है वो पहले से कितना है, फाइव मीटर स्क्वायर, मीटर स्क्वायर, क्योंकि एरिया की बात कर रहे हैं। और फिर एक ये लीफ ए है, ध्यान रखना यहाँ से neet exam में अच्छा क्वेश्चन आता है, इंपॉर्टेंट। एक दूसरी लीफ है जिसका एरिया आपको दिया हुआ है पचास मीटर स्क्वायर, पचास मीटर स्क्वायर, ये शुरू का दिया हुआ है। अब मान लो कि दोनों में ग्रोथ होती है और दोनों में ग्रोथ होके इसका जो साइज है वो पाँच मीटर इन मीटर स्क्वायर इंक्रीज होता है और इसमें भी इसका पाँच मीटर स्क्वायर एरिया जो है वो इंक्रीज होता है, पाँच मीटर स्क्वायर एरिया, नहीं मीटर तो बहुत ज़्यादा हो जाएगा, है ना, सेंटीमीटर, क्या होगा, <laughs> सेंटीमीटर, क्या कहते हैं इसको, कॉमन सेंस, ठीक है। हाँ, तो ये इंक्रीज होके पाँच सेंटीमीटर स्क्वायर इंक्रीज हुआ है और इसमें भी कितना इंक्रीज हुआ है, पाँच सेंटीमीटर <coughs> इतना इंक्रीज हुआ है। तो बताइए दोनों में ग्रोथ ज़्यादा कहाँ पे हुई है?
A में A
सही बात है, पर मैं बोलूँ दोनों में बराबर भी ग्रोथ है, इसमें भी पाँच इंक्रीज हुआ है, इसमें भी पाँच का इंक्रीज हुआ है,
with respect to initial condition.
क्या बात है, ठीक है। तो अब सुनिए, एग्जाम में क्वेश्चन आता है, यहाँ पे मैं बोल रही हूँ देखो इसमें दोनों में ग्रोथ इक्वल है, इसमें भी पाँच है, इसमें भी पाँच है, पर अगर आप कंपेयर करोगे इसमें पाँच का डबल होके त-, दस हो गया ना, तो यहाँ पे तो ग्रोथ हंड्रेड परसेंट हुई है विद रिस्पेक्ट टू, और यहाँ पे पचास से कितना हुआ है, पचपन हुआ है। तो ग्रोथ दो तरह की होती है, एक होती है एब्सोल्यूट ग्रोथ, क्या होता है, हाँ, एब्सोल्यूट ग्रोथ जिसमें हम कंपेयर नहीं करते, और एक आता है relative growth. And relative growth मतलब जिसको हम विद रिस्पेक्ट टू कंपेयर कर रहे हैं। तो एब्सोल्यूट ग्रोथ इसमें कितनी है बेटा? पाँच सेंटीमीटर स्क्वायर, और इसमें भी कितनी है? हाँ, तो ध्यान रखना, अगर आपसे पूछा जाए कि एब्सोल्यूट ग्रोथ, ग्रोथ दोनों में कितनी है, तो आप बोलोगे इक्वल है। क्या है? इक्वल। पर जब आप रेस्पेक्टिव बात करोगे कि पाँच की रिस्पेक्ट में इंक्रीज होकर दस हो गया, तो ये तो बिल्कुल डबल ही हो गया, मतलब हंड्रेड परसेंट ग्रोथ हुई है। जबकि इसके पचास के रिस्पेक्ट में कितना हुआ है? पचपन हुआ है, है ना। तो ऑब्वियसली ग्रोथ ज़्यादा, रिलेटिव ग्रोथ किसमें ज़्यादा होगी? इसमें होगी, है ना। पर अगर आपको पूछे कि परसेंटेज के पॉइंट ऑफ व्यू से बोले तो परसेंटेज में क्या, कितना इंक्रीज हुआ है और कितने में इंक्रीज हुआ है विद रिस्पेक्ट टू, और परसेंटेज फाइंड आउट करना है तो सौ से मल्टीप्लाई करें तो आंसर कितना आ जाएगा? हंड्रेड परसेंट। यहाँ पे क्या करेंगे, इंक्रीज कितने का हुआ है? पाँच का, विद रिस्पेक्ट टू पचास। परसेंटेज फाइंड आउट करना है तो सौ से मल्टीप्लाई करेंगे तो आंसर कितना आ गया? दस परसेंट। ये एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं, है ना। तो ध्यान रखना, वो एब्सोल्यूट ग्रोथ के बारे में बात कर रहा है कि रिलेटिव ग्रोथ के बारे में, तो वहाँ पे क्वेश्चन गड़बड़ मत कर देना। तो यहाँ पे हम बोलेंगे कि एब्सोल्यूट ग्रोथ दोनों में बराबर है, बट रिलेटिव ग्रोथ हम बोलेंगे कि ए में ज़्यादा है as compare to B, relative मतलब कंपेरेटिवली। कोई परेशानी है इसमें? नहीं। चलो उसके बाद हम लोग नेक्स्ट पढ़ते हैं कौन सा, कंडीशन फॉर ग्रोथ, जो आपके लिए नई बात है भी नहीं। आपने फोटोसिंथेसिस वाला चैप्टर पढ़ा है, बस वही तो है। आपने वहाँ पे अफेक्टिंग फैक्टर पढ़े थे, अफेक्टिंग फैक्टर पढ़े थे, तो वही तो है कंडीशन फॉर ग्रोथ। तो आप मुझे बताओ कि ग्रोथ को कौन अफेक्ट करता है, एक्सट्रिंसिक ग्रोथ कि इंट्रिंसिक, सॉरी इंट्रिंसिक फैक्टर कि एक्सट्रिंसिक फैक्टर? वेरी नाइस, दोनों। और एक्सट्रिंसिक फैक्टर में क्या हो सकता है एग्जाम्पल? बोलो बोलो। ठीक है, तो इधर देखिए कंडीशन फॉर ग्रोथ के बारे में, कंडीशन फॉर ग्रोथ, तो ग्रोथ को अफेक्ट करने वाले फैक्टर यहाँ पे एक्सट्रिंसिक भी हो सकते हैं और एक्सट्रिंसिक फैक्टर और या फिर हो सकते हैं इंट्रिंसिक फैक्टर। एक्सट्रिंसिक मतलब बाहर के फैक्टर। अभी बाहर के फैक्टर क्या होते हैं? टेम्परेचर, लाइट, सॉइल में पानी, मिनरल्स और
सी
है। तो पहला हो जाएगा इसमें लाइट। कॉमन सेंस की बात है कि लाइट अगर नहीं मिलेगी प्रॉपर, फोटोसिंथेसिस होगा नहीं, खाना बनेगा नहीं, तो ग्रोथ होगी भी नहीं, है ना। तो लाइट इंपॉर्टेंट है फॉर फोटोसिंथेसिस। एंड दूसरा इसमें आ जाएगा कौन सा? टेम्परेचर। एंड आप लोग जानते हो कि प्लांट के लिए ऑप्टिमम टेम्परेचर इंपॉर्टेंट है, जैसे C three plant, C four plant. C three plant के लिए ऑप्टिमम टेम्परेचर कितना था? <coughs> बीस से पच्चीस डिग्री, और सी फोर प्लांट के लिए तीस से चालीस डिग्री। याद आया कुछ? तो ये क्या था? ऑप्टिमम टेम्परेचर था, पढ़ा था हमने फोटोसिंथेसिस में। चलो उसके बाद तीसरा कार्बन डाइऑक्साइड, अगर कम है तो हम लोग जानते हैं फोटोसिंथेसिस में सबसे लिमिटिंग फैक्टर होता भी कौन है? सी ओ टू होता है, और सी ओ टू अवेलेबल नहीं होगी तो अगेन फोटोसिंथेसिस नहीं होगा। तो प्लांट की ग्रोथ ही मैटर किस डिपेंड किसके ऊपर होती है? फोटोसिंथेसिस पे। तो कुल मिला के इसके लिए आपको एक ट्रिक याद रखना क्या, कि जो भी आपने फोटोसिंथेसिस को अफेक्टिंग फैक्टर आपने पढ़े थे ना, फोटोसिंथेसिस के लिए अफेक्टिंग फैक्टर्स जो पढ़े थे वो एज इट इज यहाँ चिपकाने हैं, ठीक है। और इसमें चौथा आ जाएगा मिनरल्स या फिर न्यूट्रिएंट्स, है ना। और पांचवा आ जाएगा पानी, वाटर इन सॉइल, ठीक है। तो ये सारे के सारे क्या हो जाएंगे इसमें? एक्सट्रिंसिक फैक्टर हो जाएंगे। कोई परेशानी? इधर आ जाओ। इंट्रिंसिक फैक्टर क्या हो सकता है? इंट्रिंसिक फैक्टर दो तरह से हो सकते हैं, या तो सेल के अंदर इंट्रासेलुलर फैक्टर क्या हो सकता है, उसका खुद का डीएनए, जैसे टमाटर का डीएनए होता है और आलू के प्लांट का डीएनए होता है, तो आलू के प्लांट से हमेशा आलू का प्लांट ही क्यों बनता है? तो वो उसका जेनेटिक मैकअप है ना। तो कॉमन सेंस की बात है कि जैसा उसका डीएनए होगा वैसी उसकी ग्रोथ होगी। अगर सी थ्री प्लांट है और सी फोर प्लांट है तो ऑब्वियसली ज़्यादा ग्रोथ किस में देखी जाएगी? सी फोर प्लांट में ज़्यादा ग्रोथ देखी जाएगी, है ना। तो इसमें एक आ जाएगा कौन सा? इंट्रा सेल्यूलर। और इंट्रा सेल्यूलर फैक्टर मतलब हम यहाँ पे बात कर रहे हैं डीएनए के बारे में। सेल के अंदर होता है क्या है? डीएनए। और एक होता है इंटरसेल्यूलर फैक्टर, जैसे जो दो सेल के बीच में काम करते हैं, और उसमें आप पढ़ते हो हार्मोन्स के बारे में। हार्मोन्स जानते हो, एक ग्लैंड रिलीज करती है फिर बाकी अदर टिश्यू पे जाके काम करता है। तो यहाँ पे क्या हो गया, दो डिफरेंट हो गया, नहीं हो गया? तो यहाँ पे प्लांट में इनको हम बोलते हैं क्या, Plant growth regulators. तो अब आप समझ ही गए चैप्टर का नेक्स्ट पार्ट शुरू होने जा रहा है कौन सा, Plant Growth Regulators, या जिनको हम बोलते हैं Plant Growth Hormone, है ना। अब Plant Growth Hormone कितने तरह के होते हैं, या तो ये प्लांट की ग्रोथ को बढ़ाएगा या फिर प्लांट की ग्रोथ को रोकेगा। अब बढ़ाने वाले कौन-कौन से होते हैं, जैसे होता है ऑक्सिन, cytokinin, gibberellic acid, ठीक है।
Auxin, cytokinin,
और यहाँ पे एग्जाम्पल आ जाएगा कौन सा, <coughs> एब्सिसिक एसिड। अच्छा अब सुनो, ऑक्सिन और साइटोकाइनिन दोनों का काम करने का तरीका क्या है? देखो ग्रोथ दो तरीके से हो सकती है, या तो एग्जिस्टिंग सेल्स का साइज बढ़ा दो तब भी टिश्यू या ऑर्गन का साइज बढ़ेगा, या फिर सेल में डिवीजन प्रमोट कर दो तो सेल की संख्या बढ़ेगी और संख्या बढ़ने से क्या होगा, ऑर्गन का साइज बढ़ जाएगा। तो एग्जैक्टली हम बोलेंगे कि इसका तो नाम ही क्या रखा गया है, साइटोकाइनिन। साइटो मतलब सेल, काइनिन मतलब डिवीजन, क्योंकि ये सेल डिवीजन को क्या करता है, प्रमोट करता है। तो ये दोनों हार्मोन जो है वो बेसिकली प्रमोट करते हैं किसको, सेल डिवीजन को। और जिब्रेलिक एसिड सेल डिवीजन को नहीं, जो एग्जिस्टिंग सेल्स है ना उसका साइज बढ़ा देता है, मतलब ये प्रमोट करता है सेल इलोंगेशन को। ये किसको प्रमोट करता है, इट प्रमोट सेल इलोंगेशन। तो इसके अपोजिट यहाँ पे एब्सिसिक एसिड जो है वो सेल डिवीजन को रोकने का काम करता है। तो क्या इसको हम समझने के लिए माइटोटिक पॉइजन बोल सकते हैं, जो सेल डिवीजन को रोकने का काम करता है। पर अब बात आती है इथाइलिन की, वो कहाँ में लिखूं, तो इसके बीच में लिखा जा रहा है क्या, इथाइलिन। तो इथाइलिन के पॉजिटिव रोल भी होते हैं और इसके नेगेटिव रोल भी है। तो इथाइलिन के ड्यूल नेचर है, पॉजिटिव और negative. And by the way coincidence है कि हम इथाइलिन में ज़्यादातर क्या पढ़ेंगे, हैं, प्रमोटिंग पढ़ेंगे। ज़्यादातर इथाइलिन के जो फंक्शन है वो हम प्रमोटिंग वाले पढ़ेंगे, इनहिबिटरी फंक्शन हम बहुत कम पढ़ेंगे, है ना। अच्छा, इसमें आपने एक कभी सम-, शब्द सुना एब्सिशन, जैसे एब्सिशन बोल दो या पत्तियां गिर जाती है पीली होने के बाद, या फ्रूट्स गिर जाते हैं, तो उसको हम लोग गिरने को बोलते हैं क्या, एब्सिशन। आपको क्या लगता है एब्सिशन कौन करता है? नहीं, यहाँ पे नाम पे नहीं जाना है ना, हर बार नाम पे नहीं जाना। तुमको ऐसा लगता होगा कि एब्सिसिक एसिड एब्सिशन करता है, सही बात है, पर वो मेन हार्मोन है ही नहीं है। मेनली एब्सिसिक हार्मोन कौन सा होता है, इथाइलिन होता है। पत्तियां पुरानी होने के बाद गिर जाती है, फ्रूट पकने के बाद गिर जाते हैं, तो उसके लिए मेन हार्मोन जो रेस्पॉन्सिबल है वो कौन है, इथाइलिन है। कोई परेशानी? तो इसके बाद हमारा चैप्टर का नया पार्ट शुरू होने जा रहा है। नेक्स्ट पार्ट कौन सा, Plant Growth Regulator के बारे में। तो इसमें हम पहले ऑक्सीजन पढ़ेंगे। अच्छा सुनो, ncert में आपकी, अच्छा एक टॉपिक और मैं छोड़ दिया, मैं वो मैं आपको नेक्स्ट में पढ़ाती हूँ, रीडिफरेंशिएशन। एक, अ, Chapter का नाम क्या लिखा है आपने? Plant growth and development. तो अब तक मैंने आपको सारी चीज़ें ग्रोथ के बारे में पढ़ाई है, है ना। Development क्या होता है, तो नेक्स्ट वीडियो में देखते हैं।